नमस्कार, welcome back to my channel. मेरा नाम है Sanku Nath Mishra. जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मेरा चैनल का मुख्य उद्देश्य है government employees, pensioners, family pensioners, senior citizens, common citizens, इन लोगों का जो भी बेसिक बेनिफिट्स एंटाइटलमेंट्स रहता है जो government of India time to time provide करता है, इवन स्टेट गवर्नमेंट भी टाइम टू टाइम प्रोवाइड करता है, उनके बारे में आप लोगों को वाइडली अवेयर करना, पेंशन, family Pension रिलेटेड कोई भी समस्या से आप लोग अगर गो थ्रू कर रहे हैं तो उसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन प्रदान करना भी मेरा मुख्य उद्देश्य है, इस चैनल का मुख्य उद्देश्य है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। दोस्तों, बहुत सारे व्यक्ति है, बहुत सारे मेरा व्यूअर्स है, वो लोग बहुत टाइम पे मुझे कमेंट्स में सेक्शन में कमेंट करता है, फोन, ईमेल ऐसा करता है कि सर family Pension का, फैमिली का परिभाषा क्या है, फैमिली का एलिजिबल कौन-कौन व्यक्ति है जो family Pension के लिए हकदार होता है। देखिए दोस्तों, जैसे हम लोग जानते हैं कि फैमिली, फैमिली का परिभाषा क्या है, एक ग्रुप ऑफ पीपल जो एक दूसरे से रिलेटेड है, ब्लड रिलेशन में रिलेटेड है, उसी को हम लोग फैमिली कहते हैं। मगर एक Government Employee जब कोई सरकारी नौकरी में एंटर कर जाता है तो उसका जो फैमिली, जो गवर्नमेंट वो फैमिली को जो भी बेनिफिट्स प्रोवाइड करता है वो अलग होता है। उनमें कैटेगराइज, कैटेगराइज ऑलरेडी कर दिया गया है कि फैमिली जितना भी लंबा की ना हो, कितना भी गहरा की ना हो, फैमिली जितना भी बड़ा हो की ना हो, ओनली बेनिफिट्स ओनली इस कैटेगरी में ही मिलेगा। हाँ, हो सकता है कोई Government Employee का फैमिली नहीं है, वो किसी को नॉमिनेट करके जाता है, उनका जो ग्रेचुटी, जीपीएफ, ग्रुप इंश्योरेंस का पैसा, ये सब के लिए वो नॉमिनेट करके जाता है, किसी को जा भी सकता है। मगर family Pension के लिए फैमिली रिलेटिव छोड़ के जिस कैटेगरी में आप, जिस कैटेगरी के लिए हम लोग आज डिस्कस करेंगे वो छोड़ के family Pension के लिए और कोई भी हकदार नहीं होता है। मान लीजिएगा, ये जान लीजिएगा कि ये भी है कि ग्रेचुटी का पैसा, जीपीएफ का पैसा, ग्रुप इंश्योरेंस का पैसा, लीव एनकैशमेंट का जो भी एंटाइटलमेंट्स है, आपका रिटायरमेंट, डेथ बेनिफिट्स जो भी है, वो भी नॉमिनेशन पहले फैमिली का ही मेंबर्स को किया जाता है। अगर फैमिली में close relatives members, family members एकदम ही सही नहीं है, तब भी जाके Government Employee कोई दूसरे को नॉमिनेट कर सकता है उनका जो बेनिफिट्स के लिए। मगर family Pension के लिए जो कैटेगरी आज हम लोग डिस्कस करेंगे उनके अलावा कोई भी और एलिजिबल नहीं होता है family Pension के लिए। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, समझिएगा कि फैमिली का परिभाषा क्या है और, अ, CCS Pension Rule 1972 का आधार में फैमिली में कौन-कौन व्यक्ति, कौन-कौन मेंबर्स, अ, family Pension के लिए कैटेगराइज्ड है, ये सब हम लोग आज जानेंगे। हम लोग स्क्रीन पे जाएंगे, स्क्रीन पे मूव करेंगे। स्क्रीन पे जाने से पहले आप लोगों से फिर से अनुरोध होगा, जो भी मेरे चैनल पे नए हैं, जो भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखा है, जो भी मेरे चैनल रेगुलर देख रहे हैं इन्फॉर्मेशन के लिए, कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि maximum people may be benefited from this video. चलिए हम लोग स्क्रीन की तरफ जाते हैं।
तो दोस्तों हम लोग CCS Pension Rules 1972, जहां पर फैमिली का डिटेल क्या है, फैमिली का कौन सा मेंबर एलिजिबल है ग्रांट ऑफ family Pension के लिए, उस पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पर पहला ही पॉइंट में लिखा गया है, जब भी कोई व्यक्ति गवर्नमेंट सर्विस में दाखिल होता है तो उनको इमीडिएटली दाखिला के बाद ही फॉर्म थ्री में फैमिली का details immediately head of office में सबमिट कर देना है। इन केस गवर्नमेंट सर्वेंट का तब जब वो दाखिल होता है गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट में, तब उसका फैमिली नहीं रहता है, तो जब उनका फैमिली एक्वायर हो जाता है तब वो इमीडिएटली फॉर्म थ्री फिल इन करके डिपार्टमेंट में हेड ऑफ ऑफिस में सबमिट कर देना उनको चाहिए। उसके बाद दोस्तों मेरा 8 अगस्त 2021 में एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड हुआ, जहाँ पर मैंने admissibility of family pension in case of second marriage उसके ऊपर एक वीडियो पब्लिश किया था। उन, उनके रिलेशन में ये जो पॉइंट है वहाँ पर लिखा गया है, कोई भी सरकारी कर्मचारी वर्तमान अवस्था में शादीशुदा रहते हुए दूसरा मैरिज के लिए, दूसरा विवाह के लिए अलाउड नहीं है, एलिजिबल नहीं है और परमिसेबल भी नहीं है। हाँ, बशर्ते सेंट्रल गवर्नमेंट उनको परमिट करे तो। उसके बाद वो सेकंड मैरिज कर सकता है। कब, कंडीशन क्या है, अगर उसका वर्तमान जो स्पाउस है उसका देहांत हो जाता है, नहीं तो वर्तमान स्पाउस से डाइवोर्स हो जाता है, मतलब जुडिशियली सेपरेटेड स्पाउस। उसके बाद वो एकमात्र कंडीशन में द्वितीय विवाह कर सकता है। ये इसमें याद रखिएगा कि गवर्नमेंट सर्वेंट को अवश्य अगर उसका वर्तमान स्पाउस डेथ कर जाता है तो डेथ सर्टिफिकेट, नहीं तो डाइवोर्स अगर होता है तो डाइवोर्स सर्टिफिकेट अवश्य उन लोगों को रख लेना चाहिए, क्योंकि फ्यूचर कॉम्प्लिकेशंस को अवॉइड किया जाए यहाँ पर। उसके बाद देखिए हम लोग जाएंगे Family Members, कौन कौन सा Family Members एलिजिबल होता है ग्रांट ऑफ family Pension के लिए। पहले ही स्पाउस, अगर हस्बैंड कम करता है तो वाइफ उनका स्पाउस है, अगर वाइफ कम करता है तो हस्बैंड उसका स्पाउस है। यहाँ पर शादी का proof as a proof of marriage, marriage registry certificate अवश्य होना चाहिए। ये हाईली डिजरेबल है, हालांकि मैंडेट नहीं है, मगर सबसे आप लोगों से सबसे दरखास्त होगा कि अपना अपना मैरिज सर्टिफिकेट, मैरिज रजिस्ट, मैरिज को रजिस्ट्री अवश्य करवा लीजिए, क्योंकि आने वाले दिन पे मैरिज रजिस्ट्री सर्टिफिकेट ही वैलिड होगा कोई भी स्पाउस को बेनिफिट मिलने के लिए। उसके बाद चिल्ड्रन, चिल्ड्रन होता है फैमिली में और एडॉप्टेड चिल्ड्रन भी हो सकता है। चिल्ड्रन में जैसे हम लोग जानते हैं कि ये son, daughter, unmarried daughter, disable children, widow daughter, divorce daughter, सभी कैटेगरी में चिल्ड्रन को family Pension का हकदार माना जाता है। एडॉप्टेड चिल्ड्रन, अगर कोई गवर्नमेंट सर्वेंट का निजी संतान नहीं है, वो कोई चिल्ड्रन एडॉप्ट किया है, वो भी एलिजिबल है family Pension के ग्रांट के लिए। मगर इन दिस केस याद रखिएगा valid adoption certificate competent authority से इशू किया रहना चाहिए। उसके बाद पेरेंट्स, हम लोग जानते हैं पेरेंट्स को भी, डिपेंडेंट पेरेंट्स को भी family Pension का ग्रांट दिया जाता है। पेरेंट्स हो सकता है, एडॉप्टिव पेरेंट्स भी हो सकता है, मगर in this case also valid adoption certificate, अगर आपका पिता माता एडॉप्टिव है उसका भी वैलिड एडॉप्शन सर्टिफिकेट रहना चाहिए, ताकि फ्यूचर में आप लोग प्रूव कर सके कि ये हम लोगों का पेरेंट्स है।
और ये आप लोगों का लोकल लॉ परमिट करता है। हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैंने लाल अक्षर में मेंशन कर दिया कि कोई भी एडॉप्शन रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, प्रोसीडियर्स रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कारा dot N I C dot in ये वेबसाइट में आप लोग जान जा सकते हैं, जा जो है कि central adoption resource central adoption resource authority जो एडॉप्शन रिलेटेड सारे प्रोसीडियर्स का एपेक्स बॉडी है, वहाँ पर से ही सारे सर्कुलर जारी होता है। उसके बाद चार नंबर पे डिसेबल सिबलिंग, जो जानते हैं हम लोग ब्रदर और सिस्टर होता है। सिबलिंग का मतलब ब्रदर और भाई बहन होता है, मगर ओनली भाई बहन नहीं, उस उनको डिसेबल होना चाहिए। अगर वो लोग असक्षम है अपने उपार्जन के लिए तो वो लोग family Pension के ये कैटेगरी में अगर कोई भी जीवित नहीं है, जैसे स्पाउस, चिल्ड्रन, पेरेंट्स जब जीवित नहीं रहते हैं तो उनके बाद डिसेबल सिबलिंग्स भी family Pension के ग्रांट के लिए एलिजिबल होता है। देखिए नीचे ब्लू कलर में मैंने हाईलाइट करके रखा है कि देखिए, however all eligibility to receive family pension will be governed by orders issued by government of India time to time. याद रखिएगा, कोई भी एलिजिबिलिटी का कोई भी अमेंडमेंट अगर हो, government of India time to time ये इशू करता है नोटिफिकेशन, उसके आधार से ही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को निर्धारित किया जाता है। तो दोस्तों आई होप आज के इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को ये जानकारी में आ गया कि फैमिली गवर्नमेंट सर्वेंट का फैमिली family Pension ग्रांट के लिए क्या है। सभी व्यक्ति अगर फैमिली में गवर्नमेंट सर्वेंट एक साथ मिलके बहुत बड़ा फैमिली है, फिर भी वहाँ पर सब लोग एलिजिबल नहीं होता है family Pension के ग्रांट के लिए। Only CCS pension rules 1972 के अनुसार ये जो कैटेगरी है, चार कैटेगरी का जो भी बेनिफिशियरीज है वही family Pension के लिए हकदार होते हैं। हाँ, हो सकता है आपका ग्रेचुटी, जीपीएफ और ग्रुप इंश्योरेंस का पैसा आप अगर इन दिस केस कोई भी आप, आपका बेनिफिशियरी नहीं रहता है तो दूसरों को आप लोग नॉमिनेट कर सकता है, मगर family Pension उन लोगों को नहीं मिलेगा। आपका जो भी एंटाइटलमेंट्स है, ग्रेचुटी, जीपीएफ और ग्रुप इंश्योरेंस का पैसा, लीव इनकैशमेंट का पैसा, ये उन लोगों को मिल सकता है, जिसके ऊपर भी मेरा ऑलरेडी वीडियो है, आप लोग काइंडली गो थ्रू कर लीजिएगा। तो दोस्तों thank you for being with me, जय हिंद, थैंक यू वेरी मच। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा।